वेलकम फ्रेंड्स, हम हैं एक अपने नए टॉपिक के साथ बायोलॉजी में, जिसका नाम है मानव शरीर के तंत्र। गाइस, बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से, चाहे एसएससी का पेपर हो, चाहे रेलवे का पेपर हो, आईएएस, पीसीएस हो, इससे क्वेश्चंस हमेशा पूछे गए हैं। और एक से दो बार अगर आप इसको देख लेंगे या इसके सारे जितना भी इसमें मैं पढ़ाऊँगी वो देख लेंगे तो आपका कोई भी मार्क्स इसमें नहीं जाएगा। तो आइए गाइस शुरू करते हैं। सबसे पहला मानव शरीर। शरीर क्या है? जैसा मैंने आपको पढ़ाया था, हमारे अंदर होती हैं करोड़ों लाखों कोशिकाएँ। तो कोशिकाओं के समूह से बनता है ऊतक। ऊतक को हम इंग्लिश में कहते हैं टिश्यू, और टिश्यू के कॉम्बिनेशन से बनता है या ऊतक के समूह से बनता है ऊतक तंत्र, और ऊतक तंत्र से ही बनता है हमारा हमारे अंग। तो और विभिन्न अंगों को मिलाकर बनता है हमारा शरीर। तो गाइस इस तरह से हमारा शरीर होता है और इस शरीर में अलग तरह तरह के तंत्र होते हैं। तो वही हमें देखने हैं कौन से इम्पोर्टेंट human body system है। एक होता है आपका पाचन तंत्र, जिसे बोलते हैं digestive system. एक होता है आपका श्वसन तंत्र, जिसे बोलते हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम। एक होता है आपका कंकाल तंत्र, जिसे बोलते हैं स्केलेटल सिस्टम। एक होता है आपका रुधिर परिसंचरण तंत्र, जिसे बोलते हैं सर्कुलेटरी सिस्टम। एक होता है उत्सर्जन तंत्र, जिसे कहते हैं एक्सक्रीटरी सिस्टम। और एक होता है तंत्रिका तंत्र। तो ये इम्पोर्टेंट तंत्र हैं जो हमारी बॉडी में पाए जाते हैं और इन्हीं को ले इन्हीं को हम एक एक करके डिटेल में पढ़ेंगे। तो गाइस जो हम सबसे पहले पढ़ने वाले हैं वो हम पढ़ेंगे digestive system, पाचन तंत्र। बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। अगर मैं digestive system की बात करूं तो गाइस बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है ये। क्या है पाचन तंत्र, कैसे ये काम करता है, कैसे हमारे जो हम खाना भोजन ग्रहण करते हैं कैसे वो पच जाता है। पहले गाइस मैं आपको समझा देती हूँ, उसके बाद आपको मैं बताऊंगी क्या-क्या चीज़ें होती हैं। गाइस जैसे ही आप खाना लेते हैं, जैसे ये रहा माउथ से आप खाना लेते हैं, खाना लेते वक्त सबसे पहले जो आपके दांत काम करते हैं, दांत से आपने खाना अपने अंदर काटा, चबाया, उसको लिया, उसके बाद वो आपकी जीभ पर जाता है। जीभ के ऊपर छोटे-छोटे अंकुर होते हैं जिन्हें हम कहते हैं स्वाद कलियां। वहाँ से हमें टेस्ट आता है और टेस्ट आने के बाद वो खाना हमारे सलाइवा, जिसे हम कहते हैं यहाँ पर सलाइवा, जिसे हम कहते हैं लार, उससे वो खाना मिल जाता है। और लार के अंदर निन्यानवे परसेंट जल होता है, उसी में जो एक परसेंट होता है वो एंजाइम्स पाए जाते हैं। गाइस उसमें एक एंजाइम पाया जाता है जिसका नाम होता है टायलिन।
टाइलिन नाम का एंजाइम आपके सलाइवा में पाया जाता है, लार में पाया जाता है। और जब वो टाइलिन जो हम भोजन ग्रहण किया है उस भोजन के अंदर होता है गाइस स्टार्च, उस भोजन के अंदर होता है एक स्टार्च। जब वो स्टार्च एक एंजाइम टाइलिन से मिलता है तो वो भोजन शर्करा में बदल जाता है, जिसे हम कहते हैं माल्टोज, और इसी कारण हमें जो भोजन है वो मीठा लगने लगता है। तो इस तरह से हमारा भोजन जो है वो छोटे छोटे टुकड़ों में बंटकर अंदर हमारी आहार नाल या ग्रास नली में पहुँचता है। ये देखिए ग्रास नली बनी है, इस तरह से ग्रास नली में पहुँचता है। सलाइवा ग्लैंड, लार ग्रंथि गाइज मैं आपको मानव शरीर की चार इंपॉर्टेंट ग्रंथियां होती हैं उनमें पढ़ाऊंगी। ये तो सिर्फ एक ओवरव्यू था, तो आप प्लीज़ इसको लेकर थोड़ा कंफ्यूजन मत रखिए क्या एंजाइम्स है वो सब मैं उसी में बताऊंगी। अभी सिर्फ मैंने बताया है कि कैसे पाचन हुआ। तो इस तरह से जब टाइलिन से आपके जो भोजन में स्टार्च मिला तो आपका खाना शर्करा माल्टोज में बदल गया और भोजन आपको मीठा लगने लगा। फिर वो भोजन जो है गाइस वो जाता है आपकी ग्रासनी में। ग्रासनी क्या करती है, ग्रासनी आपके भोजन को ग्रास नली तक पहुंचाती है और फिर ग्रास नली से वो खाना आपके स्टमक, आपके आपके पेट में जाता है। वो ग्रास नली से वो खाना आपके अमाशय, स्टमक को कहते हैं अमाशय, अमाशय में खाना जाता है और अमाशय के अंदर होता है जठर रस, जठर ग्रंथि जिसे कहते हैं। जठर रस खाने को पचाती है, वो खाना अमीनो एसिड में बदलता है और उसके बाद संपूर्ण रूप से खाना पेट में नहीं पचता, पेट से निकलकर खाना जाता है आपका पैनक्रियाज में, जिसे हम कहते हैं अग्नाशय। अग्नाशय में खाना जाता है, वहाँ पर भी यही प्रक्रिया होती है, खाना पचाने की प्रक्रिया, प्रोटीन या अलग तरह के जो लवण होते हैं वो पचाए जाते हैं। उसके बाद जो आखिरी पाचन की क्रिया होती है वो होती है गाइस स्मॉल इंटेस्टाइन, छोटी आंत में। छोटी आंत में आने के बाद आपका खाना संपूर्ण रूप से पच जाता है, लगभग सारा भोजन अमीनो अम्ल में परिवर्तन हो, परिवर्तित हो जाता है और अमील, अमीनो अम्ल क्या करता है, उस सारे भोजन को आपके रुधिर खून के थ्रू सप्लाई करता रहता है और इसी तरह से आपको एनर्जी मिलती रहती है गाइस। अब लार्ज इंटेस्टाइन का काम क्या होता है, भोजन तो पच गया लेकिन भोजन से जो पानी और वेस्ट मटेरियल है वो अलग करता है आपकी बड़ी आंत। बड़ी आंत से पचा हुआ जो भी और उसके बाद भी शरीर में ये लगता है कि कुछ और पोषण तत्व निकाले जा सकते हैं, वो बड़ी आंत से निकाले जाते हैं और बाद में बड़ी आंत से निकलते हुए भोजन पूरी तरह से पच के जो वेस्ट पदार्थ होते हैं वो हमारे वॉशरूम या टॉयलेट के थ्रू निकल जाते हैं। इस तरह से हमारी पूरी प्रक्रिया होती है पाचन की। तो गाइज अब हम इसे एक एक करके देखेंगे। सबसे पहले इसमें लिखा है आहार नाल। आहार नाल क्या होता है? सबसे पहले गाइज हमें यही देखना है क्या है आहार नाल। आहार नाल देखेंगे। आहार नाल जो है ये जो होती है मुख से, मुख से मल द्वार मतलब एनस। यहाँ पर देखिए ये मुख है, मुंह, मुंह यार एक बात और ध्यान रखिए, मुंह के अंदर होती है जीभ, लार और दांत। उसके लिए मैं अलग से पढ़ाऊंगी आपको टीथ, टीथ पर्टिकुलर मैं आपको अलग से बताऊंगी। तो मुख से लेकर एनस तक, जहाँ से आपका वेस्ट मटेरियल निकलता है वहाँ तक की जो नली होती है वही कहलाती है आहार नाल, इंग्लिश में बोले एलिमेंट्री कैनल, ठीक है। और ये आठ से दस मीटर लंबी होती है और या फिर मैं कहूँ पच्चीस से तीस फुट लंबी होती है, ठीक है। ये होती है आहार नाल। आहार नाल कनेक्टेड होती है हमारे मुंह से और नीचे तक पहुंचती है। उसके बाद आता है मुंह, जिसे कहते हैं मुख गुहा। मुख कुआ में होती है वकल कैविटी। वकल कैविटी के अंदर तीन चीज़ें आती हैं, एक होता है आपकी जीभ, एक होती है लार और एक होता है दांत। ये तीनों का मैंने बता दिया कैसे काम करते हैं। खाना लिया, काटा, जीभ पे रखा गया, वही स्वाद कलिका जिसे टेस्ट बड बोलते हैं, वहाँ से सलाइवा जो स्टार्च जो भोजन में था उसमें जो टायलिन नाम का वो था वो मिलके खाने को माल्टा शर्करा में बदल देता है। ये सारा काम होता है मुंह में। मुंह से खाना निकलने के बाद फिर खाना जाता है ग्रासनी में। किसमें जाता है गाइस? ग्रासनी में। ग्रासनी में खाना जाता है और ये 12 से 14 सेंटीमीटर लंबी होती है। जो ग्रासनी होती है वो आपकी 12 से 14 सेंटीमीटर लंबी होती है। इसका काम क्या होता है, ये यहाँ पर होती है, इतने एरिया में होती है। इसका काम क्या होता है, ये भोजन को ग्रास नली तक पहुंचाती है। जो भोजन आपका माल्टोज में कन्वर्ट हो गया है वो ग्रास नी से ग्रास नली तक पहुंचता है। और ग्रास नली, ये जो बड़ी सी नली होती है, ये ग्रासनी छोटी होती है यहाँ पर। ग्रास नली क्या करती है, ग्रास नली क्या करती है, भोजन को अमाशय तक पहुंचाती है। अमाशय मतलब पेट तक। भोजन को पेट तक पहुंचाने का काम किसका होगा, ग्रासनी का, ग्रास नली का। ग्रास नली आपके भोजन को आपके पेट तक पहुंचाएगी। अब होगी असली प्रक्रिया शुरू। जो मुंह का काम था वो तो मुंह ने कर दिया, भोजन को ऑलमोस्ट छोटा छोटा करके उसको माल्टोज में बदल दिया, लेकिन अभी और कार्य बाकी है। वो कार्य होगा आपका किसके थ्रू, वो कार्य करेगा आपका स्टमक। अब पेट से प्रक्रिया शुरू होगी। तो गाइज अब हमें यही देखना है कि कैसे आमाशय में काम होगा।
होता क्या है अमाशय में, आहार नाल का ये सबसे छोटा भाग होता है। अमाशय के जो स्टमक है, ये याद रखिए गाइस, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछा जा सकता है। आहार नाल का, आहार नाल का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होता है ये, सबसे चौड़ा भाग होता है। सबसे चौड़ा भाग पूछा जाएगा आपसे आहार नाल का क्या होता है। जैसे ये डायग्राम में बना हुआ है, ये रहा आमाशय आपका, ठीक है गाइस, इस तरह से ये आमाशय होता है। तो ये आहार नाल का सबसे चौड़ा भाग होता है। इसकी लंबाई जो होती है वो पच्चीस, पच्चीस सेंटीमीटर होती है गाइस। यहाँ पर लिखा नहीं है, मैं लिख देती हूँ इसकी गाइस, लंबाई जो होती है वो 25 सेंटीमीटर होती है। हमारा जो आमाशय, जो हमारा पेट है, वो ढाई किलो तक का भार सहन कर सकता है, ठीक है। मतलब आप मैक्सिमम 2.5 केजी भोजन अपने पेट आमाशय में रख सकते हैं। और प्रत्येक 36 घंटे में इसका आवरण जो है वो बदलता रहता है। आपने देखा होगा कि हमारा पेट कभी एक साइज़ का नहीं होता। जब हम खाना खा, ज़्यादा खा लेते हैं तो थोड़ा फूल जाता है और कभी-कभी ये थोड़ा सा पटक जाता है। तो ये 36 घंटे में इसका आवरण जो है बदलता रहता है। एक इंपॉर्टेंट बात, ये बहुत सबसे आहार नाल का सबसे चौड़ा भाग भी होता है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ कि कैसे भोजन यहाँ पर कार्य करता है। अमाशय में एक ग्रंथि पाई जाती है जिसे हम कहते हैं जठर ग्रंथि, और जठर ग्रंथि के अंदर होता है जठर रस। यहाँ पर लिखा है अमाशय में ग्रंथि पाई जाती है और उससे रस निकलता है जिसे हम जठर रस कहते हैं। गाइज ये जठर रस होता है और इंग्लिश में बोलते हैं इसको गैस्ट्रिक ग्लैंड, या फिर जो जठर रस होता है उसको बोलते हैं गैस्ट्रिक जूस, ठीक है गाइज। जठर रस जो होता है वो हमारे पेट में होता है, ठीक है। जठर ग्रंथि के अंदर से निकलता है जठर रस। अब जठर रस जो होता है वही आपके खाने को पचाने में सारा कार्य करता है, ठीक है गाइज। इस रस के अंदर अम्ल एवं एंजाइम्स पाए जाते हैं। इस रस के अंदर क्या पाए जाते हैं? अम्ल पाए जाते हैं और एंजाइम पाए जाते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है गाइस कि जठर रस में कौन सा अम्ल पाया जाता है। पहले तो यही पूछा गया है कि जठर ग्रंथि कहाँ होती है, ये होती है आपके अमाशय पेट में, इसमें ही होता है आपका जठर रस जो आपके भोजन को पचाता है। अब जठर रस के अंदर पाया जाता है अम्ल, और कौन सा अम्ल पाया जाता है? एच सी एल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल हमारे अंदर पाया जाता है। याद रखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जठर रस के अंदर कौन सा अम्ल पाया जाता है जो भोजन को पचाने में या भोजन को गलाने में मदद करता है, वो होता है आपका एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। ये तो पाया जाता है अम्ल, अम्ल एक ही पाया जाता है। एंजाइम, इसमें तीन एंजाइम्स पाए जाते हैं जठर रस में। एक होता है पेप्सिन, एक होता है रेनिन और एक होता है लाइपेज। ठीक है गाइज, तो पेप्सिन क्या करता है? पेप्सिन करता है ये प्रोटीन को पचाता है। गाइज याद रखिए, जो हमारा प्रोटीन होता है वो हमारे पेट में ही जठर रस के अंदर ही पचना शुरू हो जाता है। बाकी जो बचे हुए पोषण तत्व होते हैं जैसे कार्बोहाइड्रेट, वसा, वो और आगे चल के पैनक्रियाज, अग्नाशय या फिर उसके बाद छोटी आंत में जाके पचते हैं। लेकिन जो प्रोटीन होता है वो वास्तविक रूप से आपके पेट में जठर रस के थ्रू ही पचता है। ठीक है, अन्य लवण को पेप्टोज में बदल देता है। अन्य जो लवण है, दूसरे जो पदार्थ हैं, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, ये सब वसा को वसा को उन सबको ये पेप्टोन्स में बदल देगा, पेप्टोन्स में बदल देता है और फिर उनको अमीनो एसिड में बदलने की कोशिश करता है। गाइस आखिरी प्रक्रिया जो भोजन की परिवर्तन होती है वो अमीनो अम्ल में ही परिवर्तन करना होता है और अमीनो अम्ल ही आपके रुधिर या रक्त में जाता है और वहीं से आपकी बॉडी को पूरा एनर्जी मिलती है। तो ये सबका काम यही होता है कि भोजन को किसमें परिवर्तन करना हो, करना चाहते हैं सब, अमीनो एसिड में, अमीनो अम्ल में बदलना चाहते हैं। तो ये प्रोटीन का तो संपूर्ण पाचन कर देता है, कुछ बचता है वो नीचे होता है, लेकिन कार्बोहाइड्रेट और इन सबको पेप्टोन्स में बदल देता है और कुछ हद तक उन्हें अमीनो एसिड में बदलने की कोशिश करता है। उसके बाद जब ये सारी प्रक्रिया हो जाती है तो गाइज उसके बाद भोजन जो है वो आपका अग्नाशय में जाता है, अग्नाशय में जाता है, उसके बाद छोटी आंत में और फिर फाइनली बड़ी आंत में। तो ये काम होता है पेप्सिन का। पेप्सिन क्या करता है? प्रोटीन को पचाता है और अन्य लवण को पेप्टोन्स में बदल देता है और अमीनो एसिड में बदलने की कोशिश करता है। पूछा गया है कि रेनिन एंजाइम का काम क्या होता है। रेनिन क्या करता है, ये देखिए यहाँ पर लिखा है, ये सिर्फ बच्चों के शरीर में होता है, यह दूध पचाने में मदद करता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट कि दूध पचाने में हमारे शरीर में कौन सा एंजाइम काम करता है गाइस, वो रेनिन ही होता है। ये बच्चों में ही पाया जाता है, बड़े होकर ये हमारे बॉडी में कम हो जाता है या पाया नहीं जाता। इसी कारण जो बड़े लोग होते हैं वो दूध को पचा नहीं पाते हैं, जबकि छोटे बच्चे जो होते हैं वो दूध को बहुत अच्छे से पचा लेते हैं क्योंकि उनके अंदर ये एंजाइम रेनिन होता है। ठीक है, अब इसी से यहाँ पर एक क्वेश्चन पुट हो जाता है कि दूध का रंग सफ़ेद क्यों होता है। जो दूध का रंग सफ़ेद होता है वो कैसीन प्रोटीन के कारण होता है। कौन से प्रोटीन के कारण? कैसीन। और जो दूध का पीला रंग होता है वो किस कारण होता है? कैरोटीन के कारण। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि दूध का रंग सफ़ेद किस कारण होता है?
वो तो कारण वो होता है कैसीन के कारण। किसके कारण? कैसीन के कारण। दूध का पीला रंग किस कारण होता है? वो होता है कैरोटीन के कारण। ठीक है गाइज, ये होता है इसमें लाइपेज हमारी बॉडी के अंदर नहीं पाए जाते हैं, ये जानवरों में पाया जाता है लाइपेज। ठीक है गाइज, तो ये था आपका अमाशय। क्या कार्य करता है अमाशय, मैंने आपको अच्छे से इसमें समझा दिया है। प्रोटीन में बदलेगा और पेप्टोन्स में बदलेगा, कुछ हद तक उन्हें सबको अमीनो एसिड में बदलने की कोशिश करता है, जितना परिवर्तन कर देता है ठीक है, बाकी जो परिवर्तन होगा वो दूसरे आगे जब बॉडी से आगे निकलेगा अमा अग्नाशय में, छोटी आंत में, बड़ी आंत में, वहाँ जाकर भोजन पचेगा। गाइज अब हम देखेंगे इसमें छोटी आंत। भोजन पचा, वहाँ से निकला, उसके बाद आपका भोजन निकल के आता है अग्नाशय में, पैनक्रियाज। गाइस पैनक्रियाज जब मैं आपको पढ़ाऊंगी मानव शरीर के चार ग्रंथि, उसमें आएगा आपका अग्नाशय, हम वो तभी पढ़ेंगे। अभी हम देखते हैं छोटी आंत, स्मॉल इंटेस्टाइन जिसे हम कहते हैं, यहाँ पर ये बनी हुई है। गाइस जो ये अंदर बनी हुई है ये होती है आपकी स्मॉल इंटेस्टाइन। ये व्यास, इसका व्यास कितना होता है, मतलब कितनी गोलाई में होती है, ये 2.5 सेंटीमीटर इसका व्यास होता है। ये आहार नाल का सबसे लंबा भाग होता है जो छोटी ये वैसे छोटी है पर ये लंबाई में बहुत लंबी होती है, छः मीटर लंबी होती है। आप गाइस समझ रहे हैं, छः मीटर लंबी होती है। आहार नाल का सबसे सबसे चौड़ा भाग कौन सा था? वो पेट था, आमाशय था। लेकिन सबसे लंबा भाग कौन सा है? वो है छोटी आंत। ठीक है, आहार नाल का सबसे लंबा भाग होता है। भोजन का संपूर्ण पाचन यहीं होता है। ये क्वेश्चन बहुत ही इम्पॉर्टेंट है कि भोजन का संपूर्ण पाचन कहाँ होता है। तो गाइस भोजन का संपूर्ण पाचन जो है वो छोटी आंत में ही होता है। कार्य क्या होता है इसका? कार्बोहाइड्रेट, वसा, विटामिन सभी पोषण तत्व को पूर्ण रूप से पचाता है और रक्त और लसिका में उन्हें भेज देता है। सारे जो कुछ हद तक अमीनो एसिड में बदला था आपके स्टमक आमाशय ने, बचे हुए तत्व आते हैं आपकी छोटी आंत में, और छोटी आंत में आने के बाद वो फाइनली सब पच जाते हैं और जितना भी भोजन होता है वो परिवर्तित हो जाता है आपका अमीनो अम्ल में, और वही अमीनो अम्ल फिर आपके रक्त में चला जाता है और आपको संपूर्ण रूप से पोषण तत्व मिलता है जो रक्त के थ्रू। तो सभी पोषण तत्व को अमीनो एसिड में बदल देता है आपकी छोटी आंत। सारा पाचन हो गया आपका छोटी आंत में। क्वेश्चन पूछा जाएगा कि संपूर्ण पाचन कहाँ होता है, वो आपकी छोटी आंत में ही होता है।
बड़ी आंत का क्या काम होता है? अब आपका भोजन तो पच गया, उसके बाद पानी को भोजन से अलग करने का काम जो होता है वो बड़ी आंत का ही होता है। उसके बाद भी अगर हमारे शरीर को ये लगता है कि अभी भी कुछ पोषण तत्व बचे हैं तो वो सारे पोषण तत्व पचाएगा बड़ी आंत और हमारे वेस्ट मटेरियल को अलग कर देगा पानी से और फिर वो फ्लो होकर हमारा निकल जाता है बाहर। इसकी लंबाई जो होती है वो 1.5 मीटर होती है। इसका व्यास ज़्यादा होता है, ये गोलाई में ज़्यादा होती है, बड़ी आंत 6.7 सेंटीमीटर होती है। कार्य क्या होता है? पानी का अवशोषण करना, मतलब पानी को अलग कर देता है हमारे पोषण खाने के वेस्ट मटेरियल से अलग कर देता है। और बाह्य पदार्थ को निकालना, जितने भी वेस्ट मटेरियल हैं उनको निकालने में आपकी बड़ी आंत मदद करती है। फाइनली जो भोजन है पचने के बाद जो उसका वेस्ट मटेरियल है वो बड़ी आंत के थ्रू आपका निकल जाता है। तो गाइज मुझे लगता है आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। गाइज जो हम इसमें आगे देखेंगे, अभी जो हम इसमें देखेंगे आगे कि मानव शरीर में चार प्रकार की पाचन ग्रंथि पाई जाती हैं। एक होती है जठर ग्रंथि। जठर ग्रंथि के बारे में मुझे अब आपको कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है, मैंने सारा बता दिया था। इसमें एक अम्ल पाया जाता था, एच सी एल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, पेप्सिन पाया जाता था, रेनिन पाया जाता था और लाइपेज। रेनिन बच्चों में पाया जाता है दूध के लिए, दूध का सफ़ेद रंग कैसीन, दूध का पीला रंग कैरोटीन। उसके बाद मैंने इसमें जठर ग्रंथि में आपको बताया था पेप्सिन। पेप्सिन क्या करता है? प्रोटीन को पचाता है और बचे हुए तत्वों को पेप्टोन्स में बदल देता है और उनको फिर अमीनो एसिड में बदलने की कोशिश करता है। ये सारा काम होता था जठर ग्रंथि का। अगली वीडियो में गाइज हम पढ़ेंगे यकृत, लीवर। लीवर क्या करता है? जितने भी विषैले पदार्थ हैं वो लीवर ही लेता है। लार ग्रंथि, अभी जब मैं आपको टीथ, दांत पढ़ाऊंगी, उसी लार ग्रंथि के बारे में मैंने ज़्यादातर चीज़ें आपको बता दी हैं। मैंने बताया था कि निन्यानवे परसेंट जल होता है, एक परसेंट एंजाइम होता है। टाइलिन नाम का एंजाइम जब हमारे भोजन के स्टार्च से मिलता है तो हमारे भोजन को माल्टोज में बदल देता है। यही सब चीज़ें हैं। थोड़ा सा एक बार मैं उसको लिखा हुआ दे दूंगी आपको ताकि आप नोट्स उसको बना सके। एक होता है अग्नाशय। मैंने अभी बताया था भोजन आमाशय के बाद अग्नाशय में आता है, फिर छोटी आंत में जाता है। तो अग्नाशय क्या करती है वो हम देखेंगे। तो ये चार प्रकार की पाचन ग्रंथियाँ पूछी जा सकती हैं, ऑप्शन देता है कि बताइए इनमें से कौन सी पाचन ग्रंथि नहीं है, क्योंकि ये लेक्चर फिर बहुत बड़ा हो जाएगा तो उसको हम गाइज आगे देखेंगे। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। Thank you for watching.